है आपका, यदि प्लस विभाजन के लिए है, गुणा योग के लिए है, माइनस गुणा के लिए है और भाग घटाव के लिए है, तब निम्न में से कौन सा समीकरण सही है? इसके लिए नीचे आपको चार ऑप्शन गिवन है। तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले इक्वेशन को हम सोल्व करते हैं। तो छत्तीस लिखा हुआ है, छत्तीस के आगे गुणा लिखा हुआ है, गुणा का अर्थ क्या है? जोड़ है, प्लस से, और प्लस का अर्थ क्या है? प्लस का अर्थ विभाजित बोले तो भाग से है, भाग सात और भाग का अर्थ क्या है? घटाव से है, और माइनस का अर्थ गुणा से है। तो इस प्रकार से आपकी इक्वेशन बन गई। तो यहाँ पर आपने इसे सोल्व किया तो छत्तीस प्लस छः बटा सात माइनस बारह, तो ये कभी बीस के बराबर हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि छः बटा सात में आप भाग देंगे तो ये आपकी पॉइंट वाली संख्या आएगी, जो कि कभी भी बीस के बराबर नहीं होगी। तो यहाँ पर इक्वेशन नंबर एक तो आपकी गलत है। अब हमें इक्वेशन नंबर बी को चेक करते हैं। तो बी इक्वेशन में छत्तीस लिखा हुआ है, प्लस का अर्थ विभाजित कहा गया है, मतलब भाग हो जाएगा छः, माइनस का अर्थ गुणा हो जाएगा, और गुणा का अर्थ योग हो जाएगा, और भाग का अर्थ क्या हो जाएगा? घटाव हो जाएगा, माइनस तीन। तो छत्तीस में हमें छः का भाग देंगे तो छः बार आपका भाग जाएगा। छः को अगर आप तीन से गुणा करोगे तो संख्या आपकी अट्ठारह आएगी। अट्ठारह प्लस पाँच माइनस तीन, तो अट्ठारह में अगर आप पाँच जोड़ देते हो तो संख्या तेईस बनेगी। तेईस में से तीन को अगर आप घटाओगे तो संख्या आपकी बीस बनेगी, जो कि कभी भी आपके संख्या चौबीस के बराबर नहीं हो सकती। तो ऑप्शन नंबर टू भी आपका गलत हो जाएगा। अब हमें ऑप्शन नंबर थ्री को चेक करते हैं। तो छत्तीस लिखा गया है, छत्तीस के आगे प्लस है, प्लस का अर्थ विभाजित होता है और भाग का अर्थ घटाव होता है, गुणा का अर्थ योग होता है और घटाव का अर्थ गुणा होता है। इसे हम सोल्व करते हैं। तो छत्तीस में हमने छः का भाग दिया तो छंग छंग छत्तीस, छः बार गया, माइनस का तीन प्लस पाँच को तीन से गुणा किया तो पाँच तीन पंद्रह हो गया। अब इसमें हम देखते हैं छः में से तीन घटाया, तीन बचा, तीन प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा, आपका अठारह हो जाएगा, जो कि कभी भी पैंतालीस के बराबर ही नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर सी भी आपका गलत है। अब हमें ऑप्शन नंबर डी को यहाँ पर चेक करते हैं तो संख्या आपकी छत्तीस लिखी गई है, माइनस का चिन्ह है, माइनस के लिए हमें गुणा का प्रयोग करते हैं, उसके आगे प्लस लिखा हुआ है, प्लस के लिए हम भाग का चिन्ह यूज करते हैं, उसके आगे गुणा लिखा हुआ है, गुणा के लिए हमें योग का चिन्ह प्रयोग में करते हैं और भाग के लिए हमें घटाव का चिन्ह प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें भाग करेंगे, उसके बाद गुणा करेंगे और सबसे लास्ट में जोड़ बाकी करेंगे। तो छः में हम तीन का भाग देंगे तो संख्या कितनी बचेगी, तीन दूनी छः बचेगी। तो छत्तीस को हम दो से गुणा करेंगे, प्लस पाँच माइनस तीन, ये हमारी नई इक्वेशन बन जाएगी। तो छत्तीस को दो से गुणा करोगे तो संख्या आपकी बहत्तर आ जाएगी। पाँच में से तीन घटाएंगे तो आपका दो बचेगा, तो बहत्तर और दो कितना हो जाएगा, चौहत्तर हो जाएगा। जबकि आपको इक्वल में भी चौहत्तर गिवन है तो चौहत्तर बराबर चौहत्तर हो जाएगा, मतलब जो आपकी इक्वेशन है वो बिल्कुल ही सही हो जाएगी। और यहाँ पर सही समीकरण आपसे पूछा गया है तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। है आपका एक अनानास का मूल्य सात रुपये है और तरबूज का पाँच रुपये है। यदि एक्स व्यक्ति इन फलों पर अड़तीस रुपये खर्च करता है तो खरीदे गए अनानासों की संख्या कितनी होगी, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ऑप्शन से इसे हम सोल्व करेंगे। तो अनानास की आपकी संख्या पूछी गई है और एक अनानास का मूल्य कितना दिया गया है, जो अनानास है उसका मूल्य आपको यहाँ पर सात रुपये दिया गया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं, हमने दो अनानास खरीदे तो मूल्य कितना हो गया, दो गुणा सात बोले तो चौदह रुपये हो गया। रिमेनिंग आपका कितना बचा, रिमेनिंग आपका यहाँ पर कितना बचा, चौदह घटाओगे आप अड़तीस में से तो आपका चौबीस रुपये बचेगा। तो चौबीस रुपये में क्या आप तरबूज खरीद सकते हो? नहीं खरीद सकते, क्योंकि एक तरबूज पाँच रुपये का आता है तो केवल चार ही तरबूज खरीद सकोगे और आपके चार रुपये बाकी रह जाएंगे। तो ये ऑप्शन आपका नहीं होगा। बी ऑप्शन को चेक करते हैं। हमने यहाँ पर तीन अनानास खरीदे तो तीन को हम सात से गुणा करेंगे तो तीन सात कितना हो जाएगा? इक्कीस हो जाएगा। अड़तीस रुपये हमने खर्च किए हैं और इसमें से इक्कीस रुपये के हमने अनानास कर दी, खरीद लिए, तो रिमेनिंग कितने रुपए बचे आपके? आपके यहाँ पर सत्रह रुपये बचे। क्या सत्रह रुपये में आप पाँच रुपये वाला तरबूज खरीद सकते हो? नहीं खरीद सकते, क्योंकि यहाँ पर तीन तरबूज आप खरीद लोगे लेकिन आपके दो रुपये यहाँ पर फिर भी बच जाएंगे। अब ऑप्शन नंबर सी को चेक करते हैं, जिसमें हमने चार अनानास खरीदे हैं तो एक अनानास का मूल्य सात रुपये है, तो चार का मूल्य कितना हो जाएगा? सात चौके अट्ठाईस रुपये आपका हो जाएगा। और आपको कितना रुपये आपका पेंडिंग रहेगा? अड़तीस रुपये आपने खर्च किया तो दस रुपये आपका यहाँ पर बच चुका है, जिससे आप दो तरबूज खरीद सकते हो। और दो तरबूज खरीदने के बाद में आपके पूरे अड़तीस रुपये खर्च हो जाएंगे, क्योंकि दस रुपये के तो आपने तरबूज खरीदे और अट्ठाईस रुपये के अनानास खरीदे, इसलिए हम यहाँ पर चार अनानास खरीदेंगे और ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। इसके लिए आपकी एक letter series आपको गिवन है, जिसमें आपके लेटर है A Z C X F U J Q और उसके आगे क्वेश्चन चिन्ह है। तो क्वेश्चन चिन्ह पर कौन सा मान आएगा दिए गए चार ऑप्शन में से, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं ए जेड से सी एक्स पर जाना है, तो हमने यहाँ पर ए जेड लिखा और यहाँ पर हमने सी एक्स लिख दिया है। तो ए से आपको सी पर जाना है तो पहले दो जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ए के बाद बी आता है, बी के बाद आपका सी आता है। इसी प्रकार जेड से अगर आपको एक्स पर जाना है तो जेड से पहले वाई आता है और वाई से पहले एक्स आता है, तो यहाँ पर दो लेटर पीछे जाना पड़ेगा। तो कहने का मतलब है सबसे पहले हमने दो लेटर जोड़े और उसके बाद में दो लेटर घटाए। ये आपका सीरीज का फॉर्मेट है, इसे हम आगे चेक करते हैं। तो सी से आपको कहाँ जाना है? आपको एफ पर जाना है। तो सी से हमें एफ पर जाएंगे तो यहाँ पर हमें कितने लेटर जोड़ने पड़ेंगे? यहाँ पर सी के बाद में आपका डी आता है, डी के बाद ई आता है, ई के बाद में एफ आता है। तो आपको यहाँ पर तीन लेटर जोड़ने पड़ेंगे। आगे आपको एक्स से यू पर जाना है तो यहाँ पर आपको तीन लेटर घटाने पड़ेंगे। आगे हम देखते हैं एफ से आपको जे पर जाना है तो एफ के बाद में जी एच आई जे, मतलब आपको यहाँ पर चार लेटर जोड़ने पड़ रहे हैं। सिमिलरली जे से आप क्यू पर जाओगे तो आपको यहाँ पर चार लेटर घटाने पड़ेंगे। तो आपकी यहाँ पर सीरीज बन गई है प्लस टू माइनस टू, उसके बाद में इसमें एक एक इंक्रीज होता जा रहा है, उसके बाद में प्लस थ्री माइनस थ्री बन गई है, उसके बाद में प्लस फोर माइनस फोर बन गई है, और लास्ट वाली सीरीज क्या बन जाएगी आपकी, प्लस फाइव माइनस फाइव बन जाएगी। तो जे में हमें पाँच जोड़ेंगे तो आप कहाँ पहुँच जाओगे, आप ओ पर पहुँच जाओगे। इसी प्रकार क्यू में अगर आप पाँच लेटर माइनस कर दोगे तो कहाँ पहुँच जाओगे, एल पर पहुँच जाओगे। आप इसे इस प्रकार से भी देख सकते हैं, जो आपका जे है वो दस पे आता है, इसमें पाँच लेटर जोड़ोगे तो पंद्रह पर पहुंच जाओगे, और पंद्रह पर क्या आता है, ओ आता है। इसी प्रकार आपका जो क्यू है वो आपका सत्रह पे आता है, सत्रह में से पाँच घटाओगे तो बारह पर पहुंच जाओगे, और बारह पर आपका एल आता है। तो आपके यहाँ पर लेटर आ गए ओ एल ई, जो कि हमारे खाली स्थान पर हमने फिलअप कर दिए, और ये हमें ऑप्शन नंबर डी में गिवन है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ही हो जाएगा।
हेलो स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पर एक number series गिवन है, इसे आपको सोल्व करना है और क्वेश्चन मार्क वाली जो संख्या है यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा कि कौन सी संख्या आएगी। सीरीज है आपकी टू थ्री फाइव, उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद में इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन और नाइनटीन है। तो इसे कैसे सोल्व करेंगे, तो सबसे पहले हम देख पा रहे हैं ये एक स्पेशल संख्या है जिन संख्याओं में केवल खुद, खुद की संख्या का ही भाग जा रहा है। जैसे आप देख पा रहे हो दो में दो का भाग जाता है, तीन में तीन का भाग जाता है, पाँच में पाँच का ही भाग जाता है, इलेवन में इलेवन का भाग ही जाता है। तो इस प्रकार की जो संख्याएं होती है उन्हें हमें अभाज्य संख्याएं कहती है, जिनमें केवल खुद का ही भाग जाता है, इसके अलावा एक का भाग जाता है। तो दो के बाद में तीन ऐसी संख्या है, तीन के बाद पाँच ऐसी संख्या है और पाँच के बाद में सात ऐसी संख्या है जिसमें खुद का ही भाग जाता है। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आ जाएगा, सात आ जाएगा। उसके बाद में इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन और नाइनटीन। उसके बाद में अगर हम आगे बात करें तो ट्वेंटी थ्री आएगी। तो हमें क्वेश्चन मार्क का ही फाइंड आउट करना है, तो सेवन हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि एक अभाज्य संख्याओं की ये श्रेणी हमें गिवन है।
क्वेश्चन है, शारदा ने दक्षिण दिशा में चलना शुरू किया। पंद्रह मीटर चलने के बाद वह दो बार अपने बाएं घूमी और दोनों बार पंद्रह पंद्रह मीटर चली। वह अपने प्रस्थान स्थान से कितनी दूरी पर है और किस दिशा में है, ये आपको बताना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो सबसे पहले आपको इसके लिए दिशाओं का ज्ञान होना चाहिए। तो इधर आपकी पूर्व दिशा होती है, इधर पश्चिम दिशा होती है, ऊपर उत्तर दिशा होती है और नीचे आपकी दक्षिण दिशा होती है। तो सबसे पहले हमें शारदा को किस दिशा में हमें चलना शुरू करना है, शारदा यहाँ पर खड़ी है, तो इसे सबसे पहले दक्षिण दिशा में चलना शुरू करना है। कितना चलेगी? पंद्रह मीटर चलेगी। पंद्रह मीटर इसको हमने दक्षिण दिशा में चला दिया है। फिर आगे कहा गया है वह दो बार अपने बाएं घूमती है, दो बार उसको बाएं घुमाना है, ये इसका लेफ्ट हो जाएगा। और कितने मीटर चलेगी? पंद्रह मीटर चलेगी। और उसके बाद में वह वापस अपने बाएं घूमेगी, क्योंकि लिखा गया है दो बार बाएं घूमती है, तो वापस उसको हमें लेफ्ट घुमा देते हैं और ये हमारे पंद्रह मीटर चलेगी। और पूछा गया है वह अपने प्रस्थान स्थान जो स्टार्टिंग का जो पॉइंट है से कितनी दूरी और किस दिशा में स्थित है। तो इधर आप जानते हैं कौन सी दिशा होती है, इसके कंपैरिजन में इस तरफ पूर्व दिशा होगी। कौन सी दिशा हो जाएगी? पूर्व दिशा हो जाएगी। और ये आपकी डिस्टेंस कितनी है? डिस्टेंस आपकी पंद्रह मीटर है, तो पंद्रह मीटर डिस्टेंस हो जाएगी और पूर्व दिशा में दूरी हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, पंद्रह मीटर पूर्व दिशा में।